हेलो दोस्तों इलेक्ट्रो एक्सपेट चेडन आपका स्वागत है मैं हूं अक्षय अमरे वारा जम बात करने जा रहे हैं सिंफनी के जम्ट सेवेंटी लिटर से अर कूलर के बारे में इस विडियो में किस तर से एस को यूज किया जाएं तो दोस्तों यह देखिया हम बढ़िए डिशाइन की साथ मिलता है और ऑर गॉक्सिट सी हरते देर की ऑश अज पटक गाले click और यहां पर यह आइस चंबर है, आइस या वाटर चंबर यहां से पाने डाल सकते हैं और यह यहां पर दो नॉप्स हैं, जिरा स्विचेस हैं, जिन उप्रेट कर सकते हैं तो यूज करने के लिए सबसे पहले मैं आपको तरीका बताता हूं कि इस स्कूलर को खाली ही वहां रख लें जहां पर आपको पिसे चलाना है जिस रूम में चलाना है, जिस जिएकर पर आपको रखके चलाना है, वहां पर इसको रख लें stand-side या अप एक गणन पाइब ले ले ले, उससे आप पानी डाल सकते हैं, वाटर चेम्बर में, यहाँ बांटी मकेक रूष करना चाहते हैं, वेसे भी आप डाल सकते हैं, और नली से आप डालते हैं तो ज्यादा बहतार रहेदा, फिर यह पानी के टैंक बश जाए, यहाँ आपको थंडी हवा चाहिए या नहीं चाहिए आपको थंडी हवा और चाहिए तो इस नौप पर यूज़ आपको और अगर आपको स्पीड का ही कंट्रोल करना है तो यहां से कर सकते हैं तो देखें आओ यह जो नौ है इसमें पहला है कूल का यह देखें आओ कूल वाला जो आप्शन है इससे पॉंप इसका स्टार्ट हो जाता है यानि कि ठंडी हवा आपको हो लेगी यह देखें स्विंग प्लस कूल यानि कि ठंडी हवा के साथ साथ यह जो अंदर इसमें लूवर्स हैं मोटराइज्ड लूवर्स यह घुमने लगेंगे और अगर आ यहाई मिडियम लूप मैं इसको ओन करता हूँ यह देखें सबसे पहले आमने लोग पर रखा यह देखें आप बहत्रीन हवा है इसकी और देखें एकक्तम कम साउंड एकक्तम विस्पर क्वाइट परफोमेंस है इसकी लेक्त समझें कि यह कुछ चल भी नहीं जारा है इस पड़ जाती है तर देखें आप यह हाई स्पीड है इसकी पूल स्पीड है यह पर आते आते हैं सामान पूरने लग जाएंगे और फूल स्पीड पर जी आप देखें कि इतने कम आवाज करता है यानि कि आप बीदी को चला नहीं सकते उन्होंने अगर कोई बात कही है तो पोस्ट नाई देगी यह उनको भी पता चलेगा कि पूलग इतना कम आवाज करता है मेरी बाद तो अच्छे से इंको बल ने पड़ रही हो तो दीरी का कहना टाले रही जब इस तरह की स्विड मिलती है और एर डिलिवरी की बात करें तो 119 कुबिक मिटर्स की एर डिलिवर इसकी अंकड़ी और मॉटर को लेगी तो बहुत ही अच्छी स्पीड हमको मिल जाती है दोस्तों इसके पावर कंजर्मशन की बात करें तो इसकी मॉटर 185 Watt की है यानि की काफी कम पावर कंज्यूम करती है तो इसको आप इंवर्टर पर भी चला सकते है जर्मियों में अकस सब्सक्राइब करें रोस्तों तो वन हीर वनियरस की वारंटी मिलती है जो कि ऑन साइट है जहां पर आपका पुलर होगा वहां कंपनी का टेक्निशन इसको ठीक करने के लिए आएगा आपको होम सर्विस पर मिल जाती है और इसका पैड आप देखें पैड बढ़िया है इस आपने ज्यादा घर दिया है टेंक में तो यहां पर देखें आप ओर्फलो यहां से हो जाएगा पानी यह और फ्लो के लिए जब्रदी है साथ ही इसमें वाटर रिलीस ब्लग भी है यहां पर अगर आपको पूरा टेंक एक छटके में खाली करना है तो आप इसको हटा दें पानी नीचे बह जाएदा का जब आप इसको बंड करते हैं एक साइब में इसको घर दें और यह देखें कि पानी अगर इसमें घरा हुआ है तो समतल जगह पर ही इसको चलाएं असमतल जगह पर नहीं चलाएं ताकि इसके स्टैंड की उनल ज्यादा लगेगा तो दोस्तों यह हमने बता रहा है सिंफोनी जंबो सेवंटी लिकर्स एयर कूलर के यूसेज के बारे में आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया हूँ तो प्लीज लाइक करें कमेंट करें शेयर करें तो मैं चैनल को स्ब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करना नहीं हुआ झाल